आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्लैब की ढलाई हो रही है और आपने देखा होगा कि स्लैब ढलाई होने के बाद स्लैब में कुछ इस तरीके से छोटे छोटे क्रैक्स आ जाते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से बताएंगे कि स्लैब में आने वाले क्रैक्स को आप किस तरीके से रोक सकते हैं। वीडियो आप पूरा देखिएगा जिससे स्लैब में आने वाले कुछ इस तरीके से क्रैक्स को रोकने की फुल इन्फॉर्मेशन आपके पास हो जाए। तो स्लैब में कुछ इस तरीके से क्रैकिंग क्यों आती है यह जानने से पहले आपको ये जानना होगा कि स्लैब ढलाई का प्रोसेस क्या होता है। तो स्लैब ढलाई करने से पहले आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से स्लैब की शटरिंग की जाती है। स्लैब का शटरिंग वर्क कंप्लीट होने के बाद शटरिंग के ऊपर कुछ इस तरीके से स्लैब का स्टील जाल बांधा जाता है। आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं कि स्लैब का और इसके साथ साथ Slab beam का स्टील जाल बांधा जा रहा है। तो स्लैब का स्टील बांधने के बाद नेक्स्ट स्टेप में कुछ इस तरीके से कंक्रीट बनाई जाती है और कंक्रीट बनाने के बाद जितने थिकनेस में हमें स्लैब बनानी है उतने थिकनेस में कंक्रीट को बिछा दिया जाता है। एग्जाम्पल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरे एरिया में कंक्रीट को ला लाकर बिछाया जा रहा है। तो 5 इंच थिकनेस में पूरे स्लैब की कंक्रीट बिछाने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से स्लैब की फिनिशिंग की जाती है। आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं कि Slab concrete बिछाने के बाद ट्रॉवेल यानी कि करनी से मेसन स्लैब की ऊपरी सतह की फिनिशिंग कर रहा है, यानी कि स्लैब को बिल्कुल प्लेन कर रहा है। तो स्लैब के ऊपरी सतह को यदि आप ट्रॉवेल यानी कि करनी से कुछ इस तरीके से बहुत ज़्यादा प्लेन करेंगे तो आपके स्लैब में कुछ इस तरीके से हेयर क्रैक्स यानी कि छोटी छोटी दरारें पड़ जाएंगी। और आप कंस्ट्रक्शन प्रोसेस की बुक में भी देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि यदि आप कंक्रीट के ऊपरी सतह को बहुत ज़्यादा प्लेन करेंगे तो कंक्रीट की ऊपरी सतह में कुछ इस तरीके से हेयर क्रैक्स पड़ जाएंगे। तो आपको कुछ इस तरीके से स्लैब की ऊपरी सतह को बहुत ज़्यादा प्लेन नहीं कराना है, केवल नॉर्मल में आप थोड़ा सा प्लेन करा देंगे। और प्लेन कराने के बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है जो कि 99% लोग नहीं करते। यदि आप उस वर्क को कर देते हैं तो आप ये मान के चलिए कि 99% आपके स्लैब में कुछ इस तरीके से क्रैकिंग कभी नहीं आएगी। तो यदि हम उस वर्क की बात करें तो स्लैब ढलाई कंप्लीट होने के 15 से 20 मिनट बाद यानी कि स्लैब की ऊपरी सतह जब थोड़ी सी मजबूत हो जाए तो ठीक उसी समय आपको स्लैब की ऊपरी सतह को कुछ इस तरीके से खुरदरा कर देना है। एग्जाम्पल की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्लैब की कास्टिंग हुई अभी आधे घंटे हुए थे और आधे घंटे बाद स्लैब के ऊपरी सतह को बेंडिंग वायर का एक गुच्छा बनाकर उसी गुच्छे से आप देख सकते हैं कि स्लैब के ऊपरी सतह को रफ किया जा रहा है। तो यदि आप स्लैब के ऊपरी सतह को कुछ इस तरीके से रफ कर देंगे तो आप ये मान के चलिए कि 99% आपके स्लैब में कुछ इस तरीके से क्रैकिंग नहीं आएगी। तो स्लैब की ढलाई करते समय प्रत्येक सिविल इंजीनियर को यह पता होना चाहिए कि स्लैब के ऊपरी सतह को बहुत ज़्यादा प्लेन नहीं कराना है और इसके साथ साथ स्लैब के ऊपरी सतह को कुछ इस तरीके से रफ यानी कि खुरदरा कर देना है।
तो स्लैब ढलाई करते समय ये दोनों काम बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्रत्येक सिविल इंजीनियर को साइट पर यह वर्क जरूर से जरूर कराना चाहिए। सो उम्मीद है आप बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे कि स्लैब में आने वाले कुछ इस तरीके के क्रैक्स को आप किस तरीके से रोक सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।